Hello everyone, welcome to Agriculture Adda247 और उड़िया अड्डा 24/7। बच्चों, जैसा कि हम लोग रोज़ आपके साथ मिलते हैं, हम लोगों की क्लास चल रही है असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर्स की, तो उस क्लास की आज हम लोग फिर से नई क्लास के साथ शुरू हुए हैं। हम लोग इस समय क्रॉप्स पढ़ रहे हैं, यानी कि प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी ऑफ फ्रूट्स पढ़ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी लंबा सिलेबस है और समय का थोड़ा सा अभाव है, जिसकी वजह से हम लोग थोड़ा सा स्पीड में चल रहे हैं। तो आज हम लोग नई क्रॉप के साथ फिर यहाँ पे उपस्थित हुए हैं। नई क्रॉप के साथ हम लोग नए नया जो पढ़ेंगे, देखेंगे कि आज की क्रॉप में क्या-क्या होने वाला है, कौन-कौन सी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होने वाली हैं, तो वो सारी चीज़ें आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो बच्चों जल्दी से जुड़ जाइए और हम लोग शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। आज का सेशन काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। आज की जो क्रॉप है वो हम लोग पढ़ेंगे आंवला। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्रॉप है, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, ठीक है, और आज हम इसको पढ़ेंगे। और बच्चों एक आपके लिए अनाउंसमेंट है कि शाम की जो सात बजे की horticulture की क्लास हम लोगों की होती है, वो सात बजे की क्लास में आज एमसीक्यू होने वाले हैं। और आज का जो टारगेट है एमसीक्यू का पचास क्वेश्चन मैंने रखा है, तो मैं पचास क्वेश्चन आपको कराऊंगा, तो शाम को सात बजे भी जुड़ना ना भूलें। तो बच्चों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज की हमारी पहली क्लास, आज की जो क्लास है उसमें हम लोग पढ़ेंगे आंवला, और आंवला में हम लोग देखेंगे क्या होता है, ठीक है। आंवला को आंवला भी लिखते हैं कहीं कहीं, एक तो ए ओ एन एल ए करके हम लोग लिखते हैं, ये भी सही है, और अगर आपको अमला भी लिखा मिले तो भी आपको ये सही है। तो बच्चों इतनी बात आपको समझ में आ गई। फाइलेंथस एम्बेलिका, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि हमने तो एम्बेलिका ऑफिसिनैलिस पढ़ा है इसका नाम, और यहाँ पे सर आपने लिखा है फाइलेंथस एम्बेलिका। तो देखो बच्चा, ये नाम्स हैं, कभी-कभी बदल गए, बदले गए हैं, कुछ नाम उनके सिनोनियम्स टाइप के होते हैं। तो अगर आपको फाइलेंथस एम्बेलिका भी लिखा मिले तो आप उसको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये भी उतना ही हंड्रेड परसेंट सही है जितना कि आपका एम्बेलिका ऑफिसिनैलिस था, ठीक है। तो यहाँ से आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं। कभी-कभी क्या होता है, ये नए नाम हैं जो कभी परिवर्तन आ जाते हैं, ठीक है। तो परिवर्तन आ जाने की वजह से अगर आपको ये नया नाम मिलता है, शायद आपसे पूछ लेता है, तो आप अगर नया नाम ऑप्शन में लिखा है तो आप इसको सही करेंगे, और ये बिल्कुल सही है फाइल, फाइलेंथस एम्बेलिका, ठीक है बच्चों। गुड आफ्टरनून बिंसी। तो बच्चों शुरू करते हैं। ये फैमिली आपकी मालूम है, फैमिली इसकी क्या है, you four B S C है, ठीक है। कौन सी फैमिली है इसकी, you four B S C है। Being a member of Euphorbiaceae to which most of the xerophyte, the cacti and the succulents belong. ये कह रहा है कि जो आपकी U four B S C family होती है, यानी कि U four B S C family में जो भी पौधे आते हैं वो कैसे होते हैं, या तो वो जीरोफाइट्स होते हैं। जीरोफाइट्स क्या होता है आप मुझे बताओ पहले कमेंट करके, नहीं तो मैं फिर आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। जीरोफाइट्स, द कैक्टाई और succulents belong to this family, यानी कि गुड आफ्टरनून बिलाल, ठीक है।
तो जीरोफाइट्स जो होते हैं वो किससे बिलोंग्स करते हैं? वो आपके U four B S C family से बिलोंग करते हैं। बच्चा आंवला की जो फैमिली है U four B S C बहुत इंपॉर्टेंट फैमिली है, आपसे क्वेश्चन यहाँ से बहुत ज़्यादा बनते हैं। गुड आफ्टरनून रचना, ठीक है। उसके बाद amla is a hardy drought resistant fruit tree, ठीक है। कैसा? हार्डी और ड्रॉट रेसिस्टेंट। हार्डी का मतलब ये होता है कि यहाँ पे चाहे आपका टेम्परेचर कम या ज़्यादा भी हो जाए तो भी इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, और आपका जो वाटर का कंडीशन है अगर स्टेगनेट भी हो जाता है या ड्रॉट भी हो जाता है तो भी इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो इसलिए इसको हार्डी बोला जाता है। ड्रॉट रेसिस्टेंट का मतलब है कि ये वहाँ पे भी ग्रो कर जाता है जहाँ पे आपकी वाटर की स्कैरसिटी होती है, ठीक है। मरुस्थल में ग्रो होने वाले प्लांट्स, बिल्कुल सही बात बताई बच्चा आपने। जीरोफाइट्स वो प्लांट्स होते हैं जो कहाँ पे एरिड जोन में ग्रो करते हैं, जो या वाटर की स्कैरसिटी से ग्रो करते हैं, वो आपके क्या कहलाते हैं? वो आपके जीरोफाइट्स प्लांट्स कहलाते हैं, ठीक है। बिल्कुल सीधी सी बात है। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून बच्चा, ठीक है। Xerophytes desert area little water में ग्रो होते हैं, बिल्कुल सही बात कही है। जीरोफाइट्स आपके जहाँ पे वाटर की स्कैरसिटी होती है या एरिड जोन में जो ग्रो करते हैं, ठीक है, वो आपके जीरोफाइट्स होते हैं। A rare combination of character is its ability to withstand water stagnation too. मैंने आपको बताया कि ये हार्डी होता है, यानी कि ये आपका टेम्परेचर कम या ज़्यादा में भी कोई दिक्कत नहीं है इसको, ठीक है। और अगर आपके ड्रॉट की कंडीशन है तो भी इसको कोई दिक्कत नहीं है। इवन अगर स्टेगनेशन हो गया पानी वाटर का, यानी कि बारिश आपकी ज़्यादा हो गई और वहाँ पे वाटर का स्टेगनेशन हो गया तो भी क्या दिक्कत है, तो भी इसको कोई समस्या नहीं होती है। इतनी बात समझ में आई बच्चों, आई कि नहीं आई? ठीक है। It is also known as amla, amli, ठीक है, नेली, ETC. The amla fruit are the rich source of vitamin C. मैंने आपको बताया है कि जब मैं आपको गुआवा पढ़ा रहा था तब मैंने आपको बताया था कि जो आंवला है वो विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत होता है। विटामिन सी आंवला में ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू गुआवा, ठीक है। मैंने आपको ये भी बताया था कि जो सबसे ज़्यादा विटामिन सी होती है वो बारबेडास चेरी में होती है। किसमें? वो चेरी नहीं, चेरी एक ट्रॉपिकल फ्रूट है, एक आपकी बारबेडास चेरी है। तो बारबेडास चेरी में आपका क्या, बारबेडास चेरी में आपकी सबसे ज़्यादा, उसके बाद आता है आपका आंवला, उसके बाद आपका आता है गुआवा और उसके बाद आता है आपका सिट्रस। ये चार सीक्वेंस होते हैं, यहाँ से बिल्कुल बहुत सारा क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, इस बात का बच्चों ध्यान रखिए। अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और भी लोगों तक इसको पहुंचाएं ताकि और भी लोग हमारे साथ जुड़े। ठीक है बच्चा, इतनी बात समझ में आई। चलिए अब आगे बात करते हैं सॉइल एंड क्लाइमेट की। किसकी? सॉइल और क्लाइमेट की।
Amla is a sub tropical plants, prefer dry climate, hardy plant, it can be grown in variable soil condition, tolerates salinity and alkalinity. ये कह रहा है कि ये कैसा, ये आपका सब ट्रॉपिकल प्लांट है, कैसा है आपका सब ट्रॉपिकल प्लांट है, preferred by preferred dry climate, यानी कि जब जैसे मैंने जीरो फाइट की जब बात की थी तभी आप समझ गए होंगे कि ये सूक्ष्म जो ड्राई क्लाइमेट है उसको पसंद करता है। क्यों? क्योंकि एरिड जोन में जो कंडीशन होती है या एरिड रीजन में जो कंडीशन होती है वो आपकी कैसी होती है, वो मोस्टली आपकी ड्राई होती है। देखो बच्चा, ड्राई होने का कारण दो हैं। पहला, ड्राई होने का कारण जब वहां पे वाटर की स्कैरसिटी है, यानी कि रेनफॉल कम है, तो जब रेनफॉल कम होगी तो आपको मालूम है कि वहां पे ह्यूमिडिटी क्या होगी, कम होगी। जब ह्यूमिडिटी कम होगी तो ह्यूमिडिटी कम होने की वजह से ही क्या होगा, ह्यूमिडिटी जब कम होगी वहां पे तो आप सीधी बात समझते हैं कि वहां की जो क्लाइमेट है वो कैसी होगी, वो आपकी ड्राई होगी। होगी कि नहीं होगी बताओ जल्दी से। बिल्कुल होगी, ठीक है। उसके बाद लिखा है टॉलरेट्स सैलिनिटी एंड अल्कलिनिटी। तो बात करते हैं पीएच की। अगर आपका पीएच 8.5 के ऊपर भी हो जाता है, ठीक है, अगर आपका पीएच 8.5 से अधिक हो जाता है तो भी ये वहां पे क्या कर जाएगा, तो भी वहां पे ये ग्रो कर जाएगा, इसको कोई समस्या नहीं आएगी। इतनी बात समझ में आई बच्चों? चलो आगे देखते हैं। उसके बाद कह रहा है कि प्लांटिंग मटेरियल, क्या प्लांटिंग मटेरियल या प्रपोगेशन, ठीक है, क्या प्रपोगेशन। प्लांटिंग मटेरियल आप किससे तैयार करेंगे, तभी आपका होगा जब आप प्रपोगेशन करेंगे, ठीक है, ठीक है। Soft wood grafting and patch budding, किससे? सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग और पैच बडिंग, दो आपकी मोस्टली टेक्निक्स होती हैं जो प्लांटिंग मटेरियल में आपकी इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। कैसे? दो आपकी टेक्निक्स होती हैं जो प्लांटिंग मटेरियल में, ठीक है, दो आपकी प्लांटिंग मटेरियल, सॉरी बच्चों माफ करना, ठीक है, सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग और पैच बडिंग, दो ये टेक्निक्स है प्रपोगेशन की जो सबसे ज्यादा इसमें इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। प्रपोगेशन इसका सीड से भी होता है, किससे होता है? सीड से भी होता है, लेकिन इसके प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि सीड में डॉर्मेंसी पाई जाती है और डॉर्मेंसी होने की वजह से क्या होता है, सीड में जब डॉर्मेंसी होती है तो डॉर्मेंसी होने की वजह से जर्मिनेशन इतने फास्ट होता नहीं है। तो हम अपनाते हैं मेथड वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का, और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में हम लोग ग्राफ्टिंग और बेडिंग दो मेथड अपनाते हैं। अगर अब आप यहाँ से आपसे अगर क्वेश्चन बन जाए, किसमें, अगर यहाँ से आप में क्वेश्चन बन जाए कि आंवले का जो प्रोपोगेशन है वो किससे करते हैं, तो आप यहाँ पे दो चीज़ें पढ़ रहे हैं तो आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे। तो देखो बच्चों, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। कंफ्यूज होने की जरूरत इसलिए नहीं है कि जो कॉमर्शियल मेथड है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो टेक्निक अपनाई जाती है वो आपकी पैच बडिंग अपनाई जाती है। कौन सी?
पैच बडिंग आपकी अपनाई जाती है। तो आपको ऑप्शन में पैच बडिंग मिलेगा, तो अगर आपको पैच बडिंग दिखता है तो आपका सही ऑप्शन जो होगा वो पैच बडिंग का होगा। इतनी बात समझ में आई, ठीक है, ठीक है ना। चलो अब आगे बात करते हैं प्लांटिंग की। किसकी? प्लांटिंग की बात करते हैं। सीड डॉर्मेंसी प्रेजेंट, हाँ बच्चा सीड डॉर्मेंसी प्रेजेंट होती है। अगर इसकी डॉर्मेंसी आपको ब्रेक करनी है तो डॉर्मेंसी ब्रेक करने के लिए इसको रनिंग वाटर में, कैसे? रनिंग वाटर यानी कि जो बहता हुआ पानी है उसमें आप इसको एक से सात दिन तक अगर रखते हैं, सॉरी एक से सात नहीं, सात से बारह दिन तक, सेवन टू ट्वेल्व डेज तक अगर आप इसको रनिंग वाटर में रखते हैं तो क्या होता है, तो ये सीड जो आपका है वो जर्मिनेशन के लिए एलिजिबल हो जाता है, यानी कि जर्मिनेशन के लायक आपका हो जाता है। तो इतना कोई आ, नहीं करता है कि उसको सात से बारह दिन तक रनिंग वाटर में रखे और उसको प्रॉपर देखे, तो इस वजह से लोग अपनाते हैं क्या, मैंने आपको बताया था वेजिटेटिव प्रोपोगेशन इसलिए फायदेमंद है क्योंकि ये बहुत चीप होता है और कन्वीनियंट होता है और ईजीएस्ट मेथड होता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। अब बात करते हैं प्लांटिंग की टाइम की। तो plant during July August with a spacing of छः गुणा छः यानी कि six into six metre in a pits of one into one और वन पॉइंट टू फाइव मीटर। कह रहा है कि जुलाई अगस्त में करते हैं। क्यों जुलाई अगस्त में करते हैं? मैंने आपको बताया था कि जुलाई अगस्त रैनी का सीजन होता है और आपका ये हार्डी प्लांट है, तो उस टाइम पे मॉइस्चर पर्याप्त रहता है, तो प्लांट की जो सर्वाइबिलिटी के चांसेस हैं वो कैसे होते हैं, वो बढ़िया होते हैं या बहुत ज़्यादा होते हैं, जिस वजह से हम इसको कब प्लांट करते हैं, हम इसको रेनी सीजन में प्लांट करते हैं विद द स्पेसिंग ऑफ कितना, सिक्स इंटू सिक्स मीटर। ठीक है, छः गुणा छः मीटर की हम लोग स्पेसिंग लगाते करते हैं और जो पिट का साइज है वो नॉर्मली एक मीटर होता है। ठीक है, कितना होता है वो, एक मीटर भी होता है या एक दशमलव दो पांच भी कर सकते हैं। बिंसी कह रही हैं केमिकल ट्रीटमेंट भी होता है डॉर्मेंसी ब्रेक के लिए। हाँ बच्चा बिल्कुल होता है, अलग अलग क्रॉप्स के लिए अलग अलग तरीके हैं डॉर्मेंसी ब्रेक करने के लिए। केमिकल में जैसे आप पोटेशियम नाइट्रेट, ठीक है, आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आप थायोयूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जो केमिकल आप जैसे एच टू एस ओ फोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ब्रेक करने के लिए, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं वो सारे क्रॉप्स पे लागू हो। हाँ होता ज़रूर है, केमिकल ट्रीटमेंट होता है। जैसे अगर आपको बेर का डॉर्मेंसी अगर ब्रेक करनी है तो आप एच टू एस ओ फोर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको अगर गुआवा की डॉर्मेंसी ब्रेक करनी है तो आप एच टू एस ओ फोर का इस्तेमाल कर सकते हैं। पोटेशियम नाइट्रेट का इस्तेमाल कर सकते हैं आप डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए, ठीक है। जैसे आपको आलू की डॉर्मेंसी ब्रेक करनी है तो आप उसके लिए थायोयूरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे केमिकल्स हैं जो केमिकली यूज्ड होते हैं डॉर्मेंसी ब्रेक करने के लिए। इतनी बात समझ में आई बच्चा?
आगे बात करते हैं, the seeds are hard and take long time to germinate. मैंने आपको अभी बताया था कि सीड्स से जर्मिनेशन किस लिए नहीं होता है, क्यों? सीड इसके हार्ड होते हैं और take long time to germinate, germinate होने में ज्यादा समय लेते हैं। Hence the seeds should be treated with concentration H two S O four. आ गया यहाँ पे, ठीक है, आ गया कि एच टू एस ओ फोर से क्या करते हैं, एच टू एस ओ फोर से कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर से कितने मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए करते हैं। Then washed with water and soaked in 500 ppm of gibberellic acid for 24 hour. कह रहा है कि तीन मिनट के लिए एच टू एस ओ फोर में डालते हैं, डॉर्मेंसी ब्रेक होती है, और उसके बाद क्या करते हैं, 500 ppm gibberellic acid में यानी जी ए थ्री के सोल्यूशन में डाल देते हैं। कितनी देर के लिए, 24 घंटे के लिए, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाता है, यहां से आपकी डॉर्मेंसी ब्रेक हो जाती है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलो अब आगे देखते हैं, मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर्स की बात करते हैं। किसकी? मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स की, ठीक है। तो मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स की बात करते हैं तो manure and fertiliser bearing tree, ठीक है। एफ वाई एम जो आपका डालते हैं वो कितना डालते हैं, वो आपका 10 किलोग्राम डालते हैं। कितना एफ वाई एम डालते हैं बच्चा? वो आपका 10 किलोग्राम डालते हैं। ये पर ट्री की बात है, कितने की? पर ट्री की। किसकी? पर ट्री की, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। नाइट्रोजन आपका 200 ग्राम, फास्फोरस आपका 500 ग्राम और आपका पोटेशियम 200 ग्राम। 200, 500 और 200, यानी कि 2 5 2 के रेशियो से आपका क्या करते हैं, आपका इसमें आपकी फर्टिलाइजर अप्लाई करते हैं। बच्चों अगर सेशन आपका अच्छा लग रहा हो आपको तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। इससे थोड़ा सा अच्छा लगता है, आपको भी चीज़ें हम अच्छी देते हैं तो आप भी थोड़ा सा मेरे लिए मेहनत जरूर करिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक लाइन लिखी है, एक लाइन क्या लिखी है, manuring to be given immediately after pruning, ठीक है। क्यों यहाँ पे ये क्यों लिखा है, ये कह रहा है कि जो मैन्योरिंग यानी कि जो हम फर्टिलाइजर्स प्रोवाइड कर रहे हैं या जो हम आ, क्या बोलते हैं आपका, जो हम उर्वरक दे रहे हैं या फर्टिलाइजर दे रहे हैं या मैन्योर्स दे रहे हैं, वो कब देनी चाहिए, वो इमीडिएटली आफ्टर प्रूनिंग, यानी कि जब हम प्रूनिंग करते हैं उसके तुरंत बाद देनी चाहिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है जब प्रूनिंग करते हैं तो काफ़ी सारी जो एनर्जी है, यानी कि जो इसकी स्टोर्ड एनर्जी होती है, बहुत सारी ब्रांचेज आप हटाते हैं तो उसमें न्यूट्रिएंट्स का फ्लो बिगड़ जाता है, जिसके लिए उसको न्यूट्रिएंट्स का फ्लो मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं, आप उसको फर्टिलाइजर या मैन्योर्स देते हैं। इतनी बात समझ में आई बच्चा? इतनी बात अगर समझ में आई तो आगे चलते हैं। आगे बात करते हैं ट्रेनिंग और प्रूनिंग की। किसकी? ट्रेनिंग और प्रूनिंग की। The main branch should be allowed to appear at a height of 0.5 to 1 metre above the ground level. ये कह रहा है कि जब हम ट्रेनिंग करते हैं तो ट्रेनिंग में प्लांट को पहले हम 0.75 मीटर या 1 मीटर की ऊंचाई तक क्या करते हैं, हम इसको ग्रो कराते हैं बिना कोई काट छाट के, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। उसके बाद plant should be trained To modified centre leader system. किसमें? देखो सेंटर लीडर सिस्टम और मॉडिफाइड सेंटर लीडर सिस्टम और ओपन सेंटर सिस्टम, ये आपके तीन टेक्निक्स, तीन मेथड हैं किसके, ट्रेनिंग के। मैंने आपको बताया है, शायद इस क्लास में ना बताया हो तो शाम को सात बजे वाली जो क्लास रहती है horticulture की, उसमें मैंने आपको बताया जरूर होगा। तो मैंने आपको बताया था कि जो आपका ओपन सेंटर सिस्टम है उसमें हम उसका हेड बैक कर देते हैं, ठीक है। जो सेंटर लीडर सिस्टम है उसमें हम उसका बिना हेड को यानी कि बिना सेंट्रल एक्सेस को काटे हम उसको ऊपर तक ग्रो कराते हैं। लेकिन जब हम मॉडिफाइड की बात करते हैं, यानी कि ऐसा सिस्टम जो सेंट्रल लीडर सिस्टम और ओपन सेंटर सिस्टम दोनों से मिल के बना है, यानी कि दोनों के दोनों की जो अच्छाइयां हैं उनको उसमें जोड़ के उसको बनाया गया है, उसका मॉडिफिकेशन किया गया है। तो इसमें पहले हम प्लांट्स को zero point five seven, zero point seven five to one metre तक हम ग्रो कराते हैं और उसके बाद हम इसका हेड बैक कर देते हैं। यानी कि इसमें दोनों दोनों सिस्टम के, किसके, दोनों सिस्टम के, ओपन सेंटर सिस्टम के भी और सेंटर लीडर सिस्टम के, दोनों के गुण आए, इसलिए हम इस टेक्निक को अपनाते हैं। तो हम कौन सी टेक्निक अपनाते हैं, मॉडिफाइड सेंटर लीडर सिस्टम। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। Two to four branches with a wide crotch angle, ठीक है। मैंने आपको क्रॉच एंगल भी समझाया था कि क्रॉच एंगल जितना नैरो होगा उतने ही आपकी ब्रांच के टूटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। जितना ही क्रॉच एंगल वाइड होगा उतनी ही आपकी ब्रांच मजबूत होगी। मैंने आपको बताया था कि ये अगर प्लांट का आपके एक्सेस है और ये कोई ब्रांच आपकी यहाँ से ग्रो हुई है तो इस एंगल को क्या बोलते हैं, क्रॉच एंगल बोलते हैं। तो ये क्रॉच एंगल जितना छोटा होगा उतना ही ब्रांच आपकी कमजोर होगी। ये क्रॉच एंगल जितना आपका बड़ा होगा, ठीक है, उतनी ही आपकी ब्रांच क्या होगी, मजबूत होगी। तो कह रहा है दो से चार ब्रांचेस आपको रखनी है with a wide crotch angle, यानी कि जो क्रॉच एंगल है वो कैसा होना चाहिए, वो बड़ा होना चाहिए, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, कैसा होना चाहिए, वो क्रॉच एंगल बड़ा होना चाहिए, क्योंकि जब क्रॉच एंगल बड़ा होगा तभी क्या होगा, तभी बच्चा आपकी जो ब्रांच है वो मजबूत होगी, ठीक है। Appearing to the opposite direction should be encouraged in early years, यानी कि चारों ब्रांचेस एक साथ नहीं होनी चाहिए, अलग अलग डायरेक्शन में एक दूसरे के अपोजिट होनी चाहिए, ठीक है। During March April pruning, prune and thin the crowded branches. कब, मार्च अप्रैल में। मार्च अप्रैल में कह रहा है कि आपको प्रून करना है या थिन करना है, यानी कि आपकी प्रूनिंग का जो टाइम है वो मार्च अप्रैल है। और कौन सी ब्रांचेस को, जो क्राउडेड ब्रांचेस हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा जहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा ब्रांचेस जहाँ पे निकली हुई हैं। Provide maximum fruit bearing area to the tree, यानी कि जो डिजीज डैमेज और आ, आपकी जो ब्रांचेस हैं या जो डाउनवर्ड हैंगिंग ब्रांचेस हैं उन सबको हटाना क्या है, जहाँ पे वहाँ का क्राउड खत्म होगा तो फ्रूटिंग एरिया जो है वो आपका वहाँ पे बढ़ जाएगा। इतनी बात समझ में आई बच्चा?
इतनी बात समझ में आई, आगे बढ़े, चलो आगे देखते हैं। अब बात करते हैं वैरायटी की। किसकी? वैरायटी की, ठीक है। तो वैरायटी की बात करते हैं, पहली ये है आपकी बनारसी, उसके बाद एन ए सेवन, कृष्णा, कंचन, चकिया और बी एस आर वन, ठीक है। ये आपकी पांच छह वैरायटियां यहाँ पे लिखी हुई हैं। कौन कौन सी? Banarasi, N S seven, Krishna, Kanchan, Chakiya और बी एस आर वन। देखो जो आपकी कृष्णा वैरायटी है इसको एन ए फोर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एन ए फोर। और जो कंचन है इसको एन ए फाइव भी बोलते हैं, ठीक है। ये दो वैरायटी हैं। एन ए का मतलब है आपका ये आचार्य नरेंद्र यूनिवर्सिटी जो फैजाबाद में है, कहाँ पे? यूपी फैजाबाद, जब इसका नाम बदल गया अब अयोध्या जो कर दिया गया है, तो ये उत्तर प्रदेश में जो आचार्य नरेंद्र यूनिवर्सिटी है, तो एन ए वाली जो भी वैरायटी है, ठीक है, कृष्णा, कंचन और एन ए सेवन, ये जो भी वैरायटी है कहाँ से निकली है? ये आपकी फैजाबाद से, यानी कि अयोध्या से निकली हुई वैरायटी आपकी है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। N A four, N A N A five, N A seven, Krishna, Kanchan, ठीक है, ये आपकी वैरायटी है। उसके बाद बात करते हैं किसकी? उसके बाद बात करते हैं कॉमन इंसेक्ट और पेस्ट की। किसकी? कुछ इसमें इंसेक्ट पेस्ट लगते हैं। इसमें एक इंसेक्ट लगता है, कौन सा? आपने नाम सुना होगा, आपने नाम सुना होगा इंसेक्ट का, बार्क ईटिंग कैटरपिलर। कौन सा? बार्क ईटिंग कैटरपिलर, नाम तो सुना होगा आपने, बार्क ईटिंग कैटरपिलर। ये आपका आंवले में भी लगता है, आपके गुआवा में भी लगता है, आपके जामुन में भी लगता है, ठीक है, कई सारे उसमें लगता है। हाथी जूल, the fruit necrosis and the named as Francis. हाँ बच्चा, बहुत सारी वैरायटी है, मैंने कुछ वैरायटी आपको लिखी है यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। काफ़ी वैरायटी है, ऐसा नहीं है वैरायटी अगर केवल स्पेशली वैरायटी के लिए जाएंगे तो ढेर सारी वैरायटियाँ मिलेंगी, आप इतनी वैरायटियाँ हैं कि आप याद नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये मैं जो बता रहा हूँ आपको बार्क ईटिंग कैटरपिलर, ये आपने देखा है, आपने देखा होगा लेकिन शायद आप इसको जानते ना होंगे। बार्क ईटिंग कैटरपिलर जो इंसेक्ट है वो आपके किस में लगता है? वो आपके लगता है, ठीक है, वो आपके लगता है किसमें? मैंने आपको बताया आंवले में, और उसके बाद आपके लगता है जामुन में, और आपके लगता है गुआवा में। आपने देखा होगा कि जो स्टेम होता है, जो स्टेम होता है उस स्टेम में एक छोटा सा होल हो जाता है, और होल के आसपास यहाँ पे देखा होगा आपने ब्लैक कलर का, जैसे आपकी चाय होती है ना, चाय की पत्ती, ठीक है, जो आप चाय पीते हैं घर पे, आपने जो चाय की पत्ती देखी है, वैसे ही सेम चाय की पत्ती कैसे छोटे छोटे ब्लैक कलर का उसी होल के आसपास काफ़ी सारा मटेरियल जमा होता है। देखने में ऐसा लगता है कि जैसे चाय की पत्ती किसी ने वहाँ पे चिपका दी हो। तो वो दरअसल क्या होता है, वो बार्क ईटिंग कैटरपिलर बार्क खाने के बाद ही उसको वहाँ पे ऐसा बनाता है, ठीक है। तो ये आपके इसमें लगता है, बार्क को खाता है, बार्क के जो आपका मेन ब्रांच है या आपका स्टेम है उसके अंदर एक होल बनाता है, या इसके अंदर क्या बनाता है, एक टनल बनाता है, टनल बनाता है, ठीक है, एक टनल बनाता है और उसी टनल में रहता है। तो आप अगर स्प्रे भी करेंगे ना तो उससे मरने वाला नहीं होता है। इतनी बात समझ में आई। तो क्या करते हैं इसको मारने के लिए उसके अंदर केरोसिन ऑयल, केरोसिन ऑयल समझते हो ना, मिट्टी का तेल जिसको बोलते हैं, बहुत जगह मिट्टी का तेल बोलते हैं। तो केरोसिन ऑयल का क्या करते हैं, केरोसिन ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, केरोसिन ऑयल का इस्तेमाल करते हैं और उसके ऊपर जो उसका होल होता है उसको बंद कर देते हैं, चाहे गीली मिट्टी से या कॉटन से, कॉटन प्लग कर देते हैं। तो ये इसको मारने का तरीका होता है। कुछ मैंने आपके इंसेक्ट आप यहाँ पे लिखे हुए हैं जिनके उनके बोटेनिकल नेम्स लिखे हुए हैं, आई थिंक आपने सबने पढ़ लिए होंगे। तो ये भी कुछ इंसेक्ट्स हैं जहां से आपके वैज्ञानिक नाम्स बनते हैं, ठीक है। हाँ, रचना ने देखो उसका नाम लिखा है। तो ये सारी चीजें हैं। सर राजस्थान प्री पीजी के लिए सफिशिएंट होगी क्या ये क्लास, अगर मैं रेगुलर अटेंड करूं? हाँ बच्चा बिल्कुल अटेंड, बिल्कुल होगी। आपका सिलेबस में horticulture का जो पोर्शन है वो सारा कवर करेगा। और दूसरी बात, आप शाम को सात बजे भी मैं एक horticulture की क्लास लेता हूं, शाम को सात बजे फाउंडेशन बैच आपका चलता है, पाँच बजे से लेकर रात दस बजे तक यूट्यूब पे चलता है। उसमें आपके सारे सब्जेक्ट कराए जा रहे हैं, एग्रोनॉमी आपका पढ़ाया जा रहा है, आपकी जेनेटिक्स पढ़ाई जा रही है, आपकी पैथोलॉजी पढ़ाई जा रही है, मैं horticulture पढ़ा रहा हूँ, एक मैम आपकी वो पढ़ाती हैं फॉरेस्ट्री। तो ऐसे करके सारी क्लासेस पाँच बजे से लेकर दस बजे तक चलती हैं, रोज़ रेगुलर रहती हैं। तो आप वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और ये जो सेशन रहेंगे ये सारे ए, कोशिश यही है कि जो भी आपके एग्जाम्स आते हैं, यानी कि जो एक तरीके से फाउंडेशन कोर्स टाइप का है कि नाम ही इसका फाउंडेशन रखा है ताकि आपके सारे एग्जाम्स कवर करें, ठीक है। ये एफेड है, ये व्हाइट फ्लाई है, ये बग है, ये लीफ रोलर है। ये नाम्स आपको बच्चा याद करने पड़ेंगे, एक नहीं दो नहीं दस बार पढ़ोगे तब जाके आपको नाम याद होंगे। बहुत सारे कंफ्यूजन्स रहते हैं इनके नामों में, तो आपको ये नाम याद करने होंगे, ठीक है। तो ये आज की हमारी क्लास थी। समय का थोड़ा सा अभाव रहता है बच्चा, क्योंकि हम लोगों के पास यहाँ पे आधा आधा घंटा मिलता है, तो आधे घंटे में बहुत सारी चीज़ें कुछ छूट भी जाती हैं, सारा कंटेंट आपको नहीं मिल पाता है। कोशिश हमारी ये रहती है कि हम आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करें। ये हमारी क्लास थी, ये हमारे कंप्लीट फाउंडेशन कोर्सेस हैं, ठीक है। ये एग्रीकल्चर का महापैक है, ये एग्रीकल्चर का कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स है। जो भी बच्चे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ये उसी के हिसाब से कोर्स डिजाइन किए गए हैं, कंप्लीट वीडियो रिकॉर्डेड के कोर्सेस हैं। और इसमें आपको आ, एक लाइव सेशन भी मिलता है, डाउट सेशन, जिनको दिक्कत होती है। ये आप जाके Y O D O D four four three Odisha वालों के लिए, बच्चों के लिए है, जो आ, O D four four three code ये उन बच्चों के लिए है जो उड़ीसा वाले बच्चों का असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर्स के लिए बैच परचेज करना चाहते हैं, ये उनके लिए डिस्काउंट है इस पे। और जो फाउंडेशन बैच परचेज करना चाहते हैं वो वाई फोर फोर थ्री अप्लाई कर सकते हैं। वाई फोर फोर थ्री अप्लाई करके आप, अगर आपको लगता है कि आपको ज़रूरत है तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका काम यूट्यूब से चल सकता है तो शाम को पाँच बजे से दस बजे तक हम लोग यूट्यूब पे अपनी क्लासें चलाते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। तो अगर आपको अच्छी लगती हैं तो आप ज़रूर जुड़िएगा और सेशन को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है बच्चा, शाम को सात बजे हम फिर मिलेंगे horticulture के साथ, नई क्रॉप के साथ। ठीक है, तब तक अपना ध्यान रखिए और जय हिंद।